नमस्कार जी, मैं संध्या। तो फ्रेंड्स, मेरे गार्डन में जो है काम चल ही रहा है। डेली का डेली मैं कुछ ना कुछ लगा ही जा रही हूँ और प्लांट जो है वो ख़त्म हो ही रहे हैं तो उनको हटाने का भी काम कर रही हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने ये हटा रखे हैं, स्पेंड हुए जो प्लांट है जो ख़त्म हो चुके हैं, जिनकी लाइफ जा चुकी है। और बाकी इधर थोड़ी गंदगी सी फैली हुई है तो इधर मेरा काम चल ही रहा है। तो जो मैंने कल वो छोटे छोटे से प्लांट जो उसे लगा, लगाया था और आप लोगों के साथ शेयर किया था तो देखिए वो सब ठीक ठाक है, एकदम से कोई भी मुरझाया नहीं है, कोई भी ख़राब नहीं हुआ है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कुछ इस तरीके से पॉली बैग में जो पर्सलेट पोर्चुलका है वही लगाऊँगी। तो इसमें भी सीजनल प्लांट लगे हुए थे, सब में खूब अच्छे से चले हैं और पूरी लाइफ उनकी हुई है, उसके बाद वो स्पेंड हुए हैं। तो उनको मैंने हटा दिया था। और जैसा कि मैं आपको बताती हूँ कि नीचे में सूखी पत्तियाँ या फूल या फिर स्पेंड हुए प्लांट जो है काट छाट करके नीचे बेसमेंट में जो इसके है बिछा देती हूँ, उसके ऊपर से मिट्टी डालती हूँ। तो इसमें भी वही हाल किया था मैंने, उसी में, उसी तरह मैंने इस बैग को भी फिल किया था। तो ये मतलब सड़ गल के बिल्कुल यहाँ नीचे तले में पहुँच चुके थे। तो इसकी मिट्टी को निकाला है और फिर मैंने सूखी पत्तियाँ वगैरह और छोटे छोटे टुकड़े करके प्लांट्स के इसके नीचे डाल दिया है, ऊपर से मैंने मिट्टी डाल दिया है। वो डिकम्पोज होंगे तब तक प्लांट जो है अच्छे से चलने लग जाएगा। और वैसे भी इस वाले प्लांट को तो ज़्यादा जो है परसलेन चाहे पोर्चुलका इसको इसकी जड़ें नीचे तक नहीं जाती हैं। तो मैं इसमें यही ग्रो करूँगी क्योंकि गर्मियों में ये अच्छे से चलेंगे। और कोई मैं बड़ा प्लांट लगाऊँगी तो उसमें मुझे दोनों टाइम पानी डालना पड़ेगा और इसकी किसी शेड में रखना पड़ेगा या फिर किसी बड़े प्लांट के नीचे जहाँ से छन छन के धूप मिले तो वहाँ रखना पड़ेगा। तो मैं इतना तो मेहनत नहीं करूँगी, ना ही मेरे पास इतना जगह है। अगर जगह है तो मैं मेहनत भी कर सकती हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं यही प्लांट लगाऊँगी जो कि ईज़िली इसमें चलता रहे। तो कुछ इसी इस तरीके से इसको ऐसे मतलब उंगली से ही मैंने तोड़ दिया है और इसको कुछ नहीं करना है, मिट्टी मेरी पहले से गीली है तो मैं इसी तरह इनको ग्रो करूँगी। ये पिछले साल का जो मैंने सेव किया था ये वही वाला प्लांट है, पर्सलिन पोर्चुल का जो भी है ये पिछले साल मैंने सेव किया था, तो ये वही है। तो इसी तरह इसको लगा देना है। इसमें से मैंने कितने सारे लगा रखे हैं, ये देखिए। इसमें कुछ भी नहीं करना है, इसे बहुत जल्दी रूट बन जाती है। और कहीं बरसात के सीज़न में अगर आप लगाएंगे तो और तेज़ी से इसमें रूट जो है डेवलप हो जाती है। हालांकि मैं तो सर्दियों में भी लगा लेती हूँ इसको, सर्दियों में भी मेरा ये चल जाता है। बस ये है कि जो जनवरी जन दिसंबर और जनवरी में जो है थोड़ा सा देर से इसमें रूट डेवलप होता है और फूल थोड़ा कम खिलता है। बाकी सर्दी भर इसमें अगर तेज़ धूप में रखा जाए या धूप मतलब सीधे धूप के उसमें संपर्क में रखा जाए तो ये प्लांट जो है एक दो एक दो करके फूल देता ही रहता है। तो मैं इसको सर्दियों में भी ग्रो कर लेती हूँ, फ़िलहाल ये तो इसका मौसम ही है तो इसको आप कभी भी आप ग्रो कर सकते हैं जनवरी और फर दिसंबर छोड़कर। तो ये देखिए, और इतना इजी टू grow plant है ये, इतना लो मेंटेनेंस है इसका कि ना ही कोई एक्स्ट्रा fertilizer ना ही मतलब एक्स्ट्रा कुछ इसमें ज़्यादा पानी भी की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्योंकि एक सकुलेंट टाइप में होता है, इसकी जो ये इस टाइम होती है इससे पानी खुद ही मतलब स्टोर रहता है। तो अगर ये प्लांट मरता है तो ज़्यादा पानी की वजह से, नहीं तो कम पानी की वजह से तो नहीं मरता है ये, ज़्यादा पानी डलेगा तभी ये मरेगा। और इसे कोई छोटा बच्चा भी लगा सकता है। अगर छोटे बच्चे में आदत डालनी है प्लांट वगैरह को ग्रो करने की तो आप सबसे पहले से, पहले इसी प्लांट से शुरुआत करिए, जिससे क्या होगा कि ये ग्रो भी इजी हो जाएगा और बच्चा का, बच्चे का जो है मनोबल मतलब कम भी नहीं होगा कि हमने लगाया और प्लांट हमारा चला नहीं। जब इसमें ये चलेगा, इसमें फूल खिलेंगे तो बच्चे लोग बहुत खुश होते हैं। तो इस तरीके से बच्चों में भी ये प्लांट लगा के आदत जो है डलवाई जा सकती है प्लांट वगैरह प्लांट वगैरह लगाने के लिए। तो देखिए ये हमारा लग के तैयार हो गया। इसी तरह जो है एक प्लांट ये भी है, ये भी पिछले साल का मैंने सेव कर रखा था, तो ये वही है। तो इसमें से भी मैं कुछ कटिंग लगा के आप इसको भी इसी तरह से लगाएंगे। ये देखिए, तो ये जो है काफ़ी मतलब लो मेंटेनेंस प्लांट, जैसा कि मैं पहले बताती हूँ, आप लोगों ने गाँव वाँव में देखा होगा, जो गाँव से जुड़े होंगे तो वो देखे हुए कि जैसे क्या होता है कि बाथरूम का पानी, किचन का पानी जहाँ से निकलता है नाली वाली के पास, थोड़ा सा भी वो लोग लगा देते हैं तो इतना दूर तक ये मतलब हो जाता है अपने आप ही। इसमें कोई fertilizer नहीं, कोई पानी नहीं। हाँ, बस ये है कि इसमें ज़्यादा पानी खड़े नहीं रहना चाहिए, मॉइस्चर तो रहना चाहिए लेकिन पानी खड़े नहीं रहे। तो अगर पानी खड़ा रहेगा, इसमें रुका रहेगा, तभी जाके ये मरेगा, नहीं तो ये प्लांट जो है अच्छे से ये चलते रहेगा। तो ठीक इसी तरह इसको भी हम लगा सकते हैं। तो इस तरीके के जितने भी ग्रो बैग हैं मेरे पास, मैं उसमें यही लगाऊंगी, क्योंकि उसमें भी मैं फेंक मैं फेंकना नहीं चाहती हूँ इसको, और अच्छे से इसको मैं इसमें इसी में लगाऊंगी। तो ये इस और अगले सीज़न के लिए इसको मुझे सेव भी करना हुआ तो इसी के साथ मैं उठा के रख दूंगी। तो रुकिए फ्रेंड्स, मैं इसको लगा लेती हूँ, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ, नहीं तो वीडियो बड़ी हो जाएगी। तो ये देखिए, ये लग के कंप्लीट हो गया और इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल देती हूँ, क्योंकि गर्मी का दिन है ना, तो इसमें नमी बनी रहना चाहिए। तो पानी मैंने डाल दिया। और हाँ, अगर फ्लावर खिला हुआ है उसके साथ भी इसको अगर इसमें लगा लेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसके साथ बर्ड भी रहेगी तो भी वो खिलेगा ही खिलेगा, वो मतलब मुरझाएगा या सूखेगा नहीं। तो इस तरीके से मैंने ये लगा लिया है और मेरे पास कुछ ग्रो बैग ये रखे हुए हैं ये, तो इन सब में और मैं लगा लूँगी और भी देखूँगी, अगर मुझे मिल जाएगा तो और मैं भी सब में इसी तरीके से मैं लगा लूँगी। तो मैंने कुछ बॉटल में भी लगा लगाए हुए हैं, रुके रुके मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। ये देखिए, ये बॉटल वगैरह में भी लगा रखे हैं, छोटे छोटे से बॉटल में। ये ये सर्दियों में इसमें गेंदे का फ्लावर लगा हुआ था, प्लांट लगा हुआ था, तो इस समय अब हट गया है तो इसमें मैंने लगा लिया, ये सही से चल रहे हैं। और हैंगिंग प्लांटर में भी इसको इजीली लगा सकते हैं, तो अच्छे से ही ये चलेंगे ये।
तो आपने भी अगर लगाया है तो ठीक, नहीं लगाया है तो लगा लीजिए और ये अच्छा टाइम है लगाने का और जल्दी से इसमें रूट भी डेवलप हो जाती है और घर में वगैरह पाउच भी है, पॉलीथीन बैग है, कुछ भी है, सब में ये ग्रो हो जाता है। इस तरीके की बॉटल में भी लगा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि महंगा गमला लाएंगे उसमें लगाएंगे तभी ये मतलब लगेगा। तो इस किसी चीज़ में भी ऐसे छोटा सा भी कोई भी कंटेनर है उसमें भी लगा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। तो इसी तरह अपने एनवायरनमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।